Hello students, welcome to this class. आज हम करने जा रहे हैं सीक्वेंस सीरीज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि आपका एग्जाम है 16 नवंबर से एयरफोर्स के अंदर। उस एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आएंगे। जितने भी दिन अभी बचे हुए हैं, इन सभी दिनों के अंदर हम लगातार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सभी चैप्टरों के करने वाले हैं जो भी एग्जाम के अंदर आ सकते हैं। तो करीब करीब 500 से 600 क्वेश्चन होंगे जो बहुत हम आसानी से कर सकते हैं। और आज हम स्टार्ट करें सीक्वेंस सीरीज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, देखिए और साथ मिलकर सोल्व कीजिए। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है A B C R in GP, A B C GP के अंदर है। एबीसी जीपी के अंदर है तो क्या करो, जीपी मान लो। क्या जीपी मान ले, जो मन करे भाई वो मान लो। जैसे कि मान लिया 248 मान ली, 248 जीपी है ना, जो भी जीपी आपको पता हो, 124, 248, कुछ मर्जी मान लो, ठीक है। अगर हमने 248 मानना तो ए जो है एबीसी जीपी में मान लिया, 1 बाय ए, ए कितना था भाई 2 था, बी कितना था 4 था और सी कितना था 8 था। अब फटाफट देख के बता दो, 1 बाय 2, 1 बाय 4, 1 बाय 8 किस में है, एपी में है, जीपी में है, किस में है भाई, जीपी में है। जीपी में देखो रेशो कितना है, 1 बाय 2 आ रहा है। अरे जीपी का रेसिप्रोकल जीपी होगा भाई मेरे, होएगा कि नहीं होएगा, है ना। तो जीपी का रेसिप्रोकल जीपी होएगा, एपी का रेसिप्रोकल एचपी होएगा, एचपी का रेसिप्रोकल एपी होएगा। ध्यान रखना है, क्या ध्यान रखेगो, क्या ध्यान रखोगे, एपी का रेसिप्रोकल एचपी, एचपी का रेसिप्रोकल एपी और जीपी का रेसिप्रोकल जीपी, ठीक है। चलिए आगे करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन देख लो क्या है। एक जीपी दिख रही है और जीपी दिख रही है इन्फिनिटी सीरीज की। जैसे ही जीपी दिखे इन्फिनिटी सीरीज की, एक फॉर्मूला लगा देना इन्फिनिटी सीरीज का। क्या फॉर्मूला होता है, A upon one minus R होता है, ठीक है। याद रखना, ए मतलब फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म कितनी है 3। रेसो, रेसो देख लो कितना है, रेसो है अल्फा, ठीक है, ये रेसो हो गया। और सम दे रखा है क्वेश्चन के अंदर 45/8। अब इसको सोल्व करेंगे तो किसकी वैल्यू आएगी, अल्फा की। कर दो क्रॉस मल्टीप्लाई फटाफट, 24 और ये 45 माइनस में 45 अल्फा, ठीक है। तो जो 45 है वो इधर आके क्या हो गया, माइनस का 21 और माइनस का 45 अल्फा, कट कर लो तो ये हो गया इक्कीस बटे पैंतालीस। किस पे जा रहा है, ये जा रहा है 3 से जा रहा है, सात बटे पंद्रह, ये आपका आंसर आ गया सात बटे पंद्रह। देखो कहाँ ये सात बटे पंद्रह हो गया। बस बहुत आसान क्वेश्चन है, ठीक है। बस क्या करना था, फॉर्मूला ध्यान रखना था और इसके अंदर कुछ भी नहीं था, ठीक है। फॉर्मूला ध्यान रखना था, फॉर्मूला रखो ध्यान, फिर जो देर रखा पुट कर दो, अपने आप आंसर आए, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब कहता है एंगल एक क्वाड्रिलेटरल के एपी में है, ठीक है, और डिफरेंस कितने का है, 10 का है। तो सबसे पहले तो इसको देखो ऑप्शन से भी कर सकते हैं और इसको हम क्वेश्चन से भी कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या देख लो, ऑप्शन में देख लो। ऑप्शन में क्या देखोगे, जो डिफरेंस है 10 का होना चाहिए, इसमें है क्या 10 का डिफरेंस, नहीं है, छोड़ दो भाई। इसमें 10 का डिफरेंस है, इसमें भी 10 का डिफरेंस है, इसमें भी 10 का डिफरेंस है, इन तीनों में तो 10 का डिफरेंस है। अच्छा, क्वाड्रिलेटरल के अंदर जो एंगल होंगे उनका सम कितना होना चाहिए बता दो, 360 होना चाहिए। अब जिसका सम 360 आएगा वही आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखो 360 किसका आएगा, देखो 9 और 8 17, 17 और 7 24, 24 और 6 30, इसका तो नहीं आ रहा भाई, 24 तीन, उतना आ रहा है ये तो 17 और 24 30, 320 आ रहा है इसका, तो 360 नहीं आ रहा भाई। इसका कर लो 10 और 9 19, 19 और 8।
<clears throat> सताई और सात चौंतीस और पाँच पाँच ये हो गए तीन सौ साठ, इसका आ रहा है भाई। और इसका करके देखोगे ना इसका भी ना आ रहा है, तो डिफरेंस भी बीस का हो गया भाई, ये तो वैसे भी नहीं हो सकता, तो बी आंसर आ गया, ठीक है। ऑप्शन दिए किस लिए होते हैं, काफी सारे क्वेश्चन तो ऑप्शन से हो जाएंगे। क्वेश्चन देखो, ऑप्शन देखो, जैसे मर्जी कर दो, कोई नहीं पूछता कैसे करा है, ठीक है। आंसर ठीक होना चाहिए बस। और अगर बेसिक से करना है तो बेसिक से कैसे कर सकते हो, एपी है तीन टर्म मानेंगे तो क्या मान के चलते हैं भाई, A minus three D, A minus D और ए प्लस में डी और A plus three D, basic से अगर करके चले तो। और इनको ऐड करोगे तो इनका सम कितना आना चाहिए, इनका सम आना चाहिए तीन सौ साठ डिग्री, और इनको ऐड करोगे तो ये सारे कट जाएंगे, ये कितना आ गया फोर ए, ए कितना आ गया नब्बे डिग्री। अब ये गलती मत कर देना, ए नब्बे डिग्री, ए मतलब फर्स्ट टर्म, लेकिन फर्स्ट टर्म नहीं है यहाँ पे, फर्स्ट टर्म क्या है, फर्स्ट टर्म तो ए माइनस थ्री डी है, ठीक है। अब बोलोगे डी तो दे ही रखा है क्वेश्चन में, फिर गलती करोगे, अरे डी दे रखा है दस, लेकिन अपना डी कितना है, अपनी जो अपन एपी मानी है उसमें टू डी है, ठीक है, और टू डी कितना दे रखा है दस, तो डी की वैल्यू कितनी आ गई पाँच। अपन ने जो डी मानना है, इसने जो डी दे रखा है ना फर्क है, इसने तो डी दे रखा है डिफरेंस, लेकिन अपना डिफरेंस कितना है टू डी का डिफरेंस आ रहा है, तो डी कितना हो गया पाँच। अब पुट कर लो इनके अंदर, अपने आंसर आ जाएंगे। नब्बे में से गया पंद्रह, पिचहत्तर, ठीक है, नब्बे में से गया पाँच, पाँच ऐड कर दिया और फिर पंद्रह ऐड कर दिया, ये आंसर आ, ठीक है। जो दो गलती कर सकते थे मैंने गलती बता दी, अब गलती मत करना, आगे देख लो क्वेश्चन। अब अगला क्वेश्चन है, क्या कहता है, फर्स्ट ऑफ फर्स्ट टर्म दे रखी है एपी की दो, कॉमन डिफरेंस भी दे रखा है, और चालीस टर्म की, चालीस टर्म का सम बताना। फॉर्मूला होता है एक, क्या फॉर्मूला होता है सम का, N by two two A N minus one into D, ठीक है। फटाफट सारे फॉर्मूले पढ़ लेना सभी चैप्टरों के, ठीक है। पेपर हो गया था लेट और फॉर्मूले सब बच्चों को आते होंगे, ऐसा कोई बच्चा नहीं होगा जिसको फॉर्मूला नहीं आता। और भाई मेरे किसी को फॉर्मूला नहीं आता तो फॉर्मूला पढ़ लो, ठीक है। और अलग से मैं फॉर्मूले बता भी दूंगा, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सारे फॉर्मूले बता दूंगा, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ठीक है। और वो फॉर्मूले भी पढ़ लेंगे और फॉर्मूले को यूज करना आना चाहिए। फटाफट सम बताना है चालीस टर्म का, तो बता दो चालीस बटे दो कितना हो गया बीस, टू ए, ए कितना है भाई, ए दो है, एन तो कितना था चालीस, चालीस में से गया उनतालीस, और डिफरेंस कितना है चार का है। बस इसको सोल्व कर दो तो ये कितना हो गया बताओ, बोलो <clears throat> चार, ये हो गया एक सौ चालीस, एक सौ साठ हो गया ये, एक सौ साठ और मल्टीप्लाई बीस, कितना आंसर आ गया बत्तीस सौ। सेकंडों के हिसाब से क्वेश्चन करोगे, ठीक है, जब भी बात बनेगी, पेपर में टाइम थोड़ा है, कैलकुलेशन के ऊपर ज़्यादा टाइम खराब नहीं करना, जल्दी से जल्दी कर देना क्वेश्चन। चलो भाई नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो। एनथ टर्म दे रखी है और सम बताना है, ठीक है। एनथ टर्म दे रखी है, अभी देखो एनथ टर्म दे रखी है Two n plus one by three. दो तरीके करने के, एन को एक पुट करो टी वन आ गया, एन को एक पुट करा तो ये आ गया एक, फर्स्ट टर्म एक आ गई। अच्छा डिफरेंस अगर ट्रिक से करो तो एन का जो कोफिशिएंट होता है ना वो डिफरेंस होता है, एन का जो कोफिशिएंट होता है वो क्या होता है, डिफरेंस। अगर किसी को ना पता हो तो दो पुट कर लो, दो पुट करोगे तो आएगा पाँच बटा तीन, और इसमें से माइनस करोगे तो डिफरेंस आ जाएगा कितना, टू बाई थ्री। ठीक है, एन का कोफिशिएंट डिफरेंस होता है टर्म में। चलो आगे ये, और बताना क्या है, उन्नीस टर्म का सम बताना है, तो फॉर्मूला लगा दो nineteen by two, two A, two A हो गया टू, एटीन, और डिफरेंस कितना टू बाई थ्री, ये कितना हो गया छः, छः दूनी बारह, बारह और दो चौदह, मल्टीप्लाई फोर्टीन, और ये हो गया सात। ठीक है, उन्नीस सत्ता देख लो कितना बन गया, एक सौ तैंतीस हो गया बस आंसर। फॉर्मूला ठीक है लगाओगे आंसर ठीक ही आएगा भाई, दिक्कत ही क्या है। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन है। अब कहता है एमएथ टर्म जो है ना इसकी और इसकी सेम है, एम की वैल्यू बताओ, निकाल लो एमएथ टर्म। एमएथ टर्म का फॉर्मूला क्या होता है, A plus M minus one into D, ये फॉर्मूला होता है। ए कितना था सिक्सटी थ्री, डिफरेंस बोल दो, डिफरेंस अभी पहले वाले में दो का, और दूसरे वाली जो सीरीज है ना उसमें फर्स्ट टर्म कितनी है ए, और डिफरेंस कितने का है सात का, टर्म तो सेम है ना, तो दोनों में टर्म का फॉर्मूला लगा दिया, सेम रख दिया। अब क्या कर दो, तीन तो इधर आके हो गया माइनस, और ये उधर जाके हो गया माइनस, तो फाइव और एम माइनस का वन, बारह एम माइनस वन, एम की वैल्यू बता दो कितनी आ गई, एम की वैल्यू आ गई तेरह, हो गया बस। इससे आसान क्या होएगा, और फॉर्मूला पता हो बस। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन। टेंथ टर्म बतानी है एपी की। सबसे पहले फर्स्ट टर्म देख लो, और जो गलती हर बच्चा करता है वो गलती देख लो। डिफरेंस, डिफरेंस बता दो क्या है, सेकंड टर्म माइनस में first term minus one plus four, difference कितने का, तीन का। आगे कोई गड़बड़ देखे तो और आगे देख लो, डिफरेंस तीन का है, गलती मत करना, डिफरेंस दे रखा है। टर्म कौन सी निकालनी है अभी, टेंथ टर्म। फॉर्मूला बोल दो A plus nine D, A बोल दो और डी बोल दो, तो ये हो गया सत्ताईस में से चार गया, बोलो सत्ताईस में से चार गया तेईस प्लस, ठीक है, आंसर आ गया बस। फॉर्मूला क्या है, टर्म का फॉर्मूला है, सम का फॉर्मूला है, ये दो ही तो फॉर्मूले और कितने फॉर्मूले इसके अंदर, है ना। और ज़्यादातर तो एपी के ऊपर क्वेश्चन आता है सीक्वेंस सीरीज में। ये देखो बहुत बढ़िया क्वेश्चन, नया क्वेश्चन है, देखो पेपर में आ सकता है, कभी भी आ सकता है। तो इसके अंदर एक चीज़ देख लेना, ये ना अब एपी नहीं बन रही, जीपीएचपी कुछ भी नहीं बन रही, लेकिन ऐसा क्वेश्चन होगा ना, इसको हम one minus one by three लिख सकते हैं। मतलब कि ऐसे लिखो पहले इसको one divide by one multiply three लिख सकते हैं, फिर इसको थ्री मल्टीप्लाई फाइव लिख सकते हैं, इसको फाइव मल्टीप्लाई सेवन लिख सकते हैं, और ऐसे लास्ट वाले को इलेवन मल्टीप्लाई थर्टीन लिख सकते हैं। कुछ ना कुछ पैटर्न बनेगा इसमें, देखो इनका डिफरेंस सेम चल रहा है। और एक ट्रिक बता देता हूँ, बहुत ज़बरदस्त ट्रिक है। एक तो लिख लो पहली टर्म, माइनस में लिख लो आखिरी टर्म।
और जो इनका डिफरेंस है उससे कर दो डिवाइड। डिफरेंस कितने का था, दो का था, तो ये हो गया वन बाय टू और ट्वेल्व बाय थर्टीन, कट करके कितना आ गया, छः बटे तेरह आंसर आ गया, हो गया बस। ट्रिक सुन लो दोबारा, पहली टर्म माइनस में आखिरी टर्म और डिवाइड में क्या डिफरेंस, आंसर आ जाएगा। ऐसे क्वेश्चन जितने भी हो इसी तरीके से करने हैं, सोचने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। और जो भी ट्रिक हो 500 मोस्ट इंपोर्टेंट जितनी भी शॉर्ट ट्रिक है पूरे मैथ की रील जो है बना रहा हूँ, पाँच छः हो चुकी है, लगातार पाँच छः पाँच छः डालूंगा, ठीक है, उसको देख लो। उसके अलावा कुछ भी नहीं है, कोई मर्जी पेपर दे लो भाई, एयरफोर्स का, नेवी का, nda का, अपना बीएससी एग्रीकल्चर का, जेईई मेंस का, कोई मर्जी पेपर दे लो, कोई दिक्कत नहीं। चलिए क्या है, जिप्पी है इन्फिनिटी सीरीज की, फॉर्मूला बोल दो, A upon one minus R है, ए बोल दो, आर बोल दो, ठीक है, अरे सोल्व कर दो, क्या आंसर आ गया, टू आंसर आ गया बस, ठीक है ना, आसान है बिल्कुल। चलिए कहीं पे भी अलग है ना, अभी थोड़ी सी स्पीड चल रही है क्योंकि काम बहुत ज़्यादा है, टाइम थोड़ा है, ठीक है। वीडियो को दोबारा देख लेना, पॉज करके देख लेना, और भाई शेयर कर देना वीडियो को, ठीक है, जो भी अपने यार दोस्त हो, फ्रेंड हो, फैमिली में हो, ठीक है, बहुत बढ़िया तरीके से कराऊंगा भाई। थर्ड टर्म है जिप्पी की फोर, और प्रोडक्ट बताना है फर्स्ट फाइव टर्म का। थर्ड टर्म का मतलब होता है ए आर का पावर दो, जिप्पी की टर्म ये होती है ना, एन एथ टर्म क्या होती है, ए आर की पावर एन माइनस वन होती है, ठीक है। थर्ड टर्म का फॉर्मूला लगा दिया, और पांच टर्म का पूछ लिया प्रोडक्ट। आराम से ना पांच टर्म लिख लो, कोई जल्दबाजी नहीं है, टाइम बहुत होता है पेपर में। तो भाई पांच टर्म लिख ली, तो पांच टर्म लिख ली, ए की पावर होगी पाँच और आर की पावर कितनी होगी दस, और इसको बोल सकते हैं इसकी पावर पाँच, जो अपने पास है उसको रख दो, चार था, चार की पावर पाँच, आंसर आ गया, ठीक है। अब कई बार बच्चे पता है क्या बोलते हैं, ना तो फर्स्ट टर्म दे रखा, ना रेशो दे रखा, और पूछ लिया, क्या पूछ लिया, प्रोडक्ट पूछ लिया। अरे जो क्वेश्चन में दे रखा है क्वेश्चन के हिसाब से दे रखा होगा, पहले लिख लो क्वेश्चन में क्या दे रखा है और क्या पूछ रखा है, अपने आप आंसर आएगा, दिक्कत ही नहीं है कुछ। चलो भाई अगला क्वेश्चन देख लो, कौन ये टर्म दे रखी है, बताना कौन सी टर्म है। अपने मान लिया एनथ टर्म है, अपने को मान लिया, अपने क्या मान लिया एनथ टर्म है, अपने को नहीं पता कौन सी है, एनथ टर्म मान लिया। एनथ टर्म का फॉर्मूला ए आर की पावर एन माइनस वन यही होता है, और ए बोल दो वन बाय फोर, रेशो बोल दो, रेशो बोलना ध्यान से, second term divide by first term, ठीक है। फर्स्ट टर्म क्या है, ये प्लस में है भाई, फर्स्ट टर्म प्लस में है, तो minus one by two divide by one by four, four चला गया ऊपर, तो ये आ गया माइनस का टू आ गया, और ये क्या आ गया, रेशो आ गया भाई, जिप्पी है, तो माइनस का टू एन माइनस वन, और ये दो की पावर बता दो कितना होता है, माइनस दो की पावर होता है सेवन, तो ये कितना है, टू की पावर माइनस टू है, तो माइनस टू की पावर कितना हो गया ये। अब ये देखना जो है, इसको एक काम करो, ऐसे लिख लो, जैसे इसको लिख लो माइनस टू की पावर टू लिख सकते हो ना, कोई दिक्कत नहीं है, माइनस टू, ठीक है, माइनस टू की पावर माइनस टू लिख सकते हो। और ये माइनस टू की पावर कितनी है, एन माइनस का वन है, माइनस टू की पावर होगी सेवन, तो माइनस टू की पावर हो गया ये कितना, एन माइनस का थ्री, और माइनस टू की पावर हो गई सेवन, बेस सेम तो पावर सेम, एन कितना आ गया दस, दसवीं टर्म आ जाएगी भाई, ठीक है, कौन सी टर्म आ जाएगी, दसवीं टर्म, गलती नहीं करनी, ठीक है, क्वेश्चन लिखो फॉर्मूला को। अच्छा, पेपर में थोड़ा सा रफ सीट के लिए जो है पेपर कम मिलते हैं सभी पेपरों के अंदर, थोड़ी सी कोशिश ये करनी है ज़्यादा सोचो और कम लिखो, ठीक है ना। चलो अगला क्वेश्चन है भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, रेशो बताना है sum of first three term, तीन टर्म का सम किसका है भाई, किसका है, बोल रखा है जिप्पी है क्या, कॉमन रेशो पूछ रखा है तो जिप्पी है भाई, कॉमन रेशो पूछ रखा है तो चलो कॉमन रेशो पूछ रखा है तो सम बता दो, सम का फॉर्मूला बता दो। सम का फॉर्मूला होता है ए आर की पावर तीन minus one R minus one, तीन टर्म का सम ये है, और इसका रेशो छः टर्म के सम से, छः टर्म के सम से दे रखा है भाई, ये फॉर्मूला लिख लिया। और कितना दे रखा है, रेशो दे रखा है 125 बटे में एक सौ बावन, ठीक है, जो दे रखा है वो लिख दिया, जो कट रहा है कट कर दो भाई, ये भी गया ये भी गया। अब जो आर की थ्री माइनस वन है ऊपर, तो नीचे आर की सिक्स माइनस वन है, इसको लिख लो आर की थ्री प्लस में वन और आर की थ्री माइनस में वन। पूछो कैसे लिखा, ऐसे लिखा A square minus B square, A plus B और ए माइनस बी होता है, बिल्कुल सही बात है। तो जो है ना इसको लिख लो ए की ए की पावर तीन का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, तो बता दो क्या फॉर्मूला बनेगा, यही तो बनेगा बस, और क्या था। तो इससे ये कैंसिल हो गया, 125 बटे कितना आ गया, एक सौ बावन आ गया। अब इनको पलट दो, क्योंकि आर नीचे है अपने को तो आर ऊपर चाहिए तभी तो सोल्व होएगा। एक सौ बावन बटे एक सौ पच्चीस और आर की तीन एक माइनस कर दो, सत्ताईस बटे एक सौ पच्चीस, तो आर की वैल्यू बता दो फटाफट, तीन बटे पाँच, क्योंकि सत्ताईस का क्यूब रूट तीन और एक सौ पच्चीस का क्यूब रूट पाँच, तीन बटे पाँच आंसर। क्वेश्चन थोड़ा सा लेंथी है भाई एयरफोर्स के हिसाब से, लेकिन ये क्वेश्चन बाकी एग्जाम के अंदर भी आया हुआ है, एयरफोर्स में भी आ सकता है। सारे क्वेश्चन आसान नहीं आने, सारे क्वेश्चन मुश्किल नहीं आने, कोई आसान आ गया कोई मुश्किल आ गया, इसी तरीके से चलनी है गाड़ी, ठीक है। तो चलो भाई हो गया ये, कट ऑफ बहुत कम आनी है, ठीक है। अपना ये मान लो आठ नौ दस से कट ऑफ आती है, अब की बार थोड़ी सी ज़्यादा की उम्मीद है, बारह तेरह आ जाएगी और क्या है, ठीक है। लेकिन कम से कम पंद्रह क्वेश्चन अपने जो है ना इसमें से आएंगे जो करवा रहा हूँ, जो पूरे पेपर तक कराऊंगा ना जितने क्वेश्चन उन्हीं में से क्वेश्चन आएंगे। चलिए फटाफट देखिए, A B C G P में या टू फोर एट मान लो भाई।
मान लिया तो इसमें पुट कर दो, ए का स्क्वायर चार, बी का स्क्वायर सोलह प्लस बी का स्क्वायर सोलह minus one by twelve plus में वन बाई सिक्सटीन, एलसीएम बोल दो अड़तालीस, माइनस का फोर प्लस का थ्री माइनस का वन बाई फोर्टी एट हो गया भाई, माइनस का वन बाई फोर्टी एट। पहली बात तो फ्रैक्शन आएगी, बिना फ्रैक्शन आंसर नहीं आएगा, आंसर माइनस में आएगा। अरे ये बड़े नंबर से छोटा नंबर, बड़े नंबर से छोटा आंसर, ये तो प्लस में आ जाएगा आंसर, एक ही बचा ये आंसर आ गया। फिर भी कोई समस्या है तो बी और सी की वैल्यू पुट करके देख लो, जिससे आए वही आंसर हो जाएगा। तो भी ये तो चौंसठ था ना, चलो चौंसठ था, तो अड़तालीस आ गया, ठीक है। सभी ऑप्शनों में पुट करके देख लो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। टू फोर एट मानना, क्वेश्चन में पुट, ऑप्शन में पुट, जहां से आ जाए वही आंसर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ, जो वो है जीपी है और इन्फिनिटी सीरीज है, तो फॉर्मूला बोलो first term divide by one minus R, R भी एक्स ही दे रखा है, एक्स की वैल्यू पूछ रखी है, कर दो cross multiply, y minus x y by कितना हो गया एक्स, और y equal to x plus x y, और एक्स की वैल्यू बोल दो क्या आ गई वाई, और यहाँ से एक्स कॉमन आके वन प्लस वाई बचा, उधर जाके हो गया डिवाइड, दे भाई हो गया, ठीक है। आसान क्वेश्चन है बिल्कुल, और कोई क्वेश्चन करने की जरूरत नहीं है भाई, ये कर लेना, इसमें से आ जाएगा, कोई प्रैक्टिस सेट नहीं, कुछ नहीं, ऐसे क्वेश्चन आने हैं। चालीस क्वेश्चन करा दिए, मतलब इसमें चालीस क्वेश्चन है सीक्वेंस सीरीज के अंदर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आ जाएगा भाई सीक्वेंस सीरीज का, इन्हीं में से आएगा, इनके जैसा आएगा, बस ये दो की जगह चार आ गया, चार की जगह पाँच लिख दिया, बस ये फर्क होएगा। ये देख लो क्वेश्चन ध्यान से देख लो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बिल्कुल, एक सेकंड के अंदर इसको कर देंगे, बेसिक से करेंगे तो बहुत ज़्यादा लेंथी लगेगा। क्या है, अगर क्वेश्चन के अंदर इस तरीके से कोई क्वेश्चन हो, किसी को याद हो इलेवंथ क्लास में क्वेश्चन करते थे, पहले नौ सात कॉमन ले लिया, नौ से डिवाइड नौ से मल्टीप्लाई, एक जीपी बन गई, एक एपी बन गई, कुछ नहीं करना, एक बात ध्यान रखनी है, इसका आंसर आएगा कितना आएगा, इसका आंसर आएगा जैसे पॉइंटों में ना, तो सात बटे इक्यासी वन अपॉन में टेन की power n plus nine n minus का वन, ये आंसर आएगा, ठीक है, ये आंसर आएगा, बस ये ध्यान रखना है और कुछ नहीं, ठीक है। ये डायरेक्ट आंसर है। एन कितना दे रखा है, एन दे रखा है अभी चालीस, तो चालीस पुट कर दो, देखो सात बटे इक्यासी इतना आना चाहिए चालीस, तीन सौ साठ में से गया तीन सौ उनसठ, बता दो कौन सा है, बता दो कौन सा है, ये आंसर आ गया, बस हो गया। एन की जगह चालीस पुट कर दिया, चालीस दे रखा था, ये आंसर याद रखना है, ये आंसर याद रख लेना, कोई दिक्कत नहीं है बस, ठीक है। और बदल के क्वेश्चन आ गया तो बदल के आ गया तो ये फर्क पड़ जाएगा बस कि सात प्लस में सात सात ऐसे क्वेश्चन दे दिया, पॉइंट के नहीं दिया, तो आंसर आएगा भाई मेरे seven by eighty one, ten की power n plus one minus nine n minus का।
माइनस का नाइन एन माइनस का टेन, ये आंसर है, ठीक है। फिर ये आंसर आएगा, ध्यान रख लेना, क्लियर, ठीक है। इसमें ये आंसर आएगा और इसमें ये वाला आंसर आएगा, बस ये दो चीज़ें याद रखनी है और कुछ भी नहीं है क्वेश्चन के। चलो आ ही गया क्वेश्चन, ये रहा, लो भाई कोई चक्कर ही नहीं, ठीक है। अब इसमें देखो क्या था, four divide by eighty one, N की पावर एन प्लस वन इक्कीस हो गया, माइनस का नाइन एन और माइनस का कितना टेन। आंसर बोल दो, देखते ही बता दो, देखते ही आंसर तो भाई कौन सा आ गया, ये वाला आंसर आ गया, माइनस में है ना, सी आंसर। ये दो टाइप के क्वेश्चन है इस टाइप के जो आ सकते हैं। अच्छा क्वेश्चन में एन टर्म दे दे तो बहुत ही आसान आंसर ही आ गया, एन टर्म ना दे, एन टर्म ना दे, जो टर्म दे दे वो पुट कर लो बस, और क्या, ठीक है ना। चलो अब क्वेश्चन पढ़ लो अच्छे से, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार आता है पेपर में। क्या कह रहा है, arithmetic mean between two positive number, दो पॉजिटिव नंबर है ए एंड बी, उनका जो है क्या अर्थमेटिक मीन डबल है ज्योमेट्रिक मीन से। ट्रिक है इसकी, सो ट्रिक है, बता भी दूंगा, फिर याद रखनी पड़ेगी, फिर भूलोगे, फिर गलती करोगे, कुछ नहीं याद रखना, ऑप्शन देख लो। ये बताओ इनका अर्थमेटिक मीन, ये दो नंबर ही मान लिए, इनका अर्थमेटिक मीन जोड़ के दो से डिवाइड करो तीन आ गया, ऐड करके दो से डिवाइड करो तीन आ गया, मल्टीप्लाई कर दो नौ माइनस का दो सात आ गया रूट का। क्या करा, ज्योमेट्रिक मीन करा, अर्थमेटिक मीन करा, अर्थमेटिक मीन सम करा दो से डिवाइड, ज्योमेट्रिक मीन मल्टीप्लाई कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया तो A plus B A minus B formula लग गया, उसका ज्योमेट्रिक मीन कर दिया, कितना आ गया रूट सात। डबल है क्या, नहीं है भाई, ये आंसर हो सकता। अगला देख लो, इनको जोड़ के दो से डिवाइड करो दो आ गया, इनकी मल्टीप्लाई करो एक आ गया, है क्या डबल, मल्टीप्लाई करके हमने क्या कर दिया ज्योमेट्रिक मीन एक आ गया, है क्या डबल, है, है तो आंसर आ गया, बस हो गया और क्या। ऑप्शन से देख लेना, कोई भी ट्रिक कोई भी फॉर्मूला करने की जरूरत नहीं है, फॉर्मूला करोगे टाइम लगेगा, ट्रिक वही याद कराऊंगा जो जरूरी है, बाकी कोई जरूरत नहीं है, ठीक है भाई। चलो अगला क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन पेपर में आते हैं, ट्रिक से भी बता देता हूँ, बेसिक भी बता देता हूँ। ट्रिक तो क्या है, जो नंबर है वो लिख लो, जो रिपीट नहीं हो रहा वो लिख लो, जितने डिजिट के नंबर है, जितने डिजिट के नंबर है उतने नौ आते हैं वैसे तो, लेकिन जितनी डिजिट रिपीट नहीं हो रही उनकी जगह जीरो लिख लो। तीन डिजिट है तो तीन नौ आने चाहिए, जब रिपीट नहीं हो रही तो उनकी जगह जीरो, नौ सौ आ गया। तो अब ये हो गया, देखो कितना हो गया, दो सौ एक डिवाइड बाय नौ सौ, ये आंसर आ गया। अगर भूल जाओ ट्रिक तो करोगे क्या, देखो क्या करोगे, इसको एक्स मान लो भाई, नाइन्थ क्लास का क्वेश्चन है ये, लेकिन पेपर के अंदर पूछा जाता है ये क्वेश्चन। अब क्या कर लेना, जितनी डिजिट रिपीट हो रही है, कितनी रिपीट हो रही है चार, उतनी जीरो से कर दो मल्टीप्लाई, दस एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया तो ये हो गया, ये हो गया भाई। अब कर दो माइनस, माइनस करा ये हो गया नाइन एक्स, ये हो गया टू पॉइंट टू पॉइंट कितना।
ग्यारह कितना हो, ग्यारह हो गया क्या, क्या कर दिया, तेईस, दो सौ ग्यारह आंसर आना था भाई, दो सौ एक नहीं दो सौ ग्यारह आना था, है ना। तो ये हो गया दो पॉइंट एक एक, x divide by two point one one divide by नौ, दो पॉइंट है ऊपर नीचे दो जीरो, ये हो गया बस आंसर, ठीक है ना। ऐसे कर लो, जितने पॉइंट है जितने रिपीट हो रहे हैं उतनी जीरो से मल्टीप्लाई करके माइनस कर दो, आंसर आ जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो। जीपी दे रखा है, जीपी में एक ही चीज होती है क्या, बीच वाले का तो स्क्वायर, लो भाई बीच वाले का स्क्वायर और पहले वाले और तीसरे वाले के मल्टीप्लाई के इक्वल होता है, और वैल्यू बतानी है के की, तो के की वैल्यू बतानी है तो एक चीज तो सीधा सीधा ये दिख रही है अभी तीन कॉमन ले लिया, टू के प्लस वन आ गया। वैसे कभी भी सोल्यूशन अगर निकालने हो, वैल्यू निकालने हो, इक्वल में कभी भी कट नहीं करते, कट नहीं करते, कॉमन लेते हैं, हो सकता है आंसर उससे भी आए। तो अगर टू के प्लस वन कॉमन लेंगे ना तो के की वैल्यू ना यहाँ पे माइनस वन बाई टू आएगी, जो कि ऑप्शन में देने रखा, तो हम इसको इससे कट कर सकते हैं, पावर से पावर कट कर सकते हैं। अगर के की वैल्यू माइनस वन बाई टू आएगी ना, इक्वल टू जीरो मानेंगे तो वो ऑप्शन में देने रखा है, कट कर दो, होती तो वो भी आंसर था इसका। थ्री के माइनस थ्री, ये उधर जाके माइनस माइनस थ्री इधर आके प्लस के की वैल्यू बोलो four. Concept is the power, concept लगाओगे तो आंसर जरूर आएगा, कंसेप्ट पता होना चाहिए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो बहुत अच्छे से, और एक ही चीज़ का ध्यान रखना, क्या अगर ए बी सी किस में है, जीपी में, बहुत बढ़िया, log A log B log C होगा एपी में, इससे भी बढ़िया। और कभी भी आपको दे दे log M base A log M base C log M base C और ये बी, ये किस में होगा, एचपी में। गांठ बांध लो तीनों बात, छह क्वेश्चन इसके ऊपर पूछे जाते हैं। छह क्वेश्चन कौन कौन से देख लो। पहला question A B C G P में, ये बताओ किस में, एपी में, हो गया आंसर। ये एपी में, ये बताओ किस में, जीपी में, हो गया आंसर। ये जीपी में, ये बताओ किस में, एचपी में, हो गया आंसर। ये एचपी में, ये किस में बोलो, जीपी में, ये भी हो गया। अगला बोलो, ये एपी में, ये किस में, एचपी में। उससे अगला बोलो, ये एचपी में, ये किस में, एपी में, है ना, हो गया ना छह क्वेश्चन। अब ये बताओ तीन छः बारह बोल दो, क्या बोलोगे, तीन छः बारह किस में है बोलो, जीपी में है कि नहीं है, तीन दूनी छः, छः दूनी बारह। अगर ए बी सी किस में थे बताओ, इधर जीपी में थे ना, और ऊपर वाला सेम है, बताओ क्या आंसर आएगा, एचपी आंसर आएगा, हो गया बस। ये कंसेप्ट याद रख लेना, कोई भी क्वेश्चन लोगैरिथम का आएगा इसी में से आएगा, AP GP HP, ABC GP, उनके लोग एपी, उनको पलट दो क्या एचपी, ठीक है। चलो।
अगला क्वेश्चन देख लो, बहुत अच्छे से, बहुत बिल्कुल इजी तरीके से करेंगे, इतनी बढ़िया शॉर्ट ट्रिक है इनकी, ठीक है, बढ़िया शॉर्ट ट्रिक से करेंगे, बेसिक से सारी दुनिया करती है भाई, शॉर्ट ट्रिक से करके चलना है, टाइम भी कम लगेगा, कोई दिक्कत नहीं है। फटाफट एबीसी किसमें, एपी में, जो मन करे वो पुट करो, वन टू थ्री कर दो, पुट कर दो, इधर वन और ये कितना हो गया फाइव, फाइव बाय में हो गया सिक्स, अगले में पुट कर दो, बी कितना दो, तीन और एक चार, आठ बटे हो गया ये तीन, अगले में कर दो ए प्लस बी कितना हो गया तीन तीन नौ, नौ बटे दो हो गया, एलसीएम ले लो छः, ये आ गया पाँच, ये आ गया सोलह और ये आ गया सत्ताईस, एलसीएम को कर दो खत्म, पाँच सोलह सत्ताईस बता दो किसमें है, डिफरेंस है इनमें ग्यारह ग्यारह का, आंसर क्या है भाई एपी। क्या पुट करना है एबीसी की जगह, जो मन करे ना एपी वो पुट कर देना, आंसर कोई दिक्कत नहीं है, यही आएगा और यही आएगा। चलो बिल्कुल सही, बढ़िया क्वेश्चन है, A square B square C square है, एपी में बताना, एपी में दे रखा है ये बताना। अब स्क्वायर दे दिया वन टू थ्री मान ले ना भाई, दिक्कत हो जाएगी, क्या दिक्कत हो जाएगी, रूट में आ जाएंगे, पुट करने में समस्या, तो समस्या को खत्म करो और A square B square C square क्या मान लो, एक पच्चीस और उनचास मान लो। होएगा क्या इससे, इससे ये होएगा ए की वैल्यू एक आ गई, बी की वैल्यू पाँच आ गई, सी सी की वैल्यू सात आ गई। ये एपी में थे कि नहीं थे, बिल्कुल थे, चौबीस चौबीस का डिफरेंस था। एबीसी की वैल्यू भी इंटीजर में आ गई, पुट करने में दिक्कत ही नहीं है। तो ये बोलो बी और सी बारह, सी और ए आठ और ए और बी छः, बारह आठ छः, बता दो एपी में है क्या, है चार चार का अंतर ना भाई नहीं है, ठीक है। जीपी में, जीपी में देखो बीच वाले का स्क्वायर चौंसठ, बारह छः बहत्तर नहीं है। पहली बात तो आंसर क्या आ गया एचपी, नहीं विश्वास हो रहा, क्या पता न आ जाए, क्यों रिस्क लिया। एचपी का मतलब अगर इन दोनों का हार्मोनिक मीन आठ आ गया, अगर इन दोनों का हार्मोनिक मीन आठ आ गया तो एचपी हो जाएगी। ये एचपी का उल्टा क्या होता है, एचपी का उल्टा होता है एपी। अगर ये एपी में हुए तो बात बन जाएगी, एलसीएम बोल दो चौबीस, ये कितना आ गया दो, ये कितना आ गया तीन और ये चार, बन गई ना एपी, तो ये एचपी है ही। पलट के देख लिया, या हार्मोनिक मीन निकाल के देख लो, जैसे ठीक लगे वैसे कर लो। चलो भाई अब देखो क्वेश्चन, अब क्वेश्चन एबीसी एपी में बहुत बढ़िया भाई क्वेश्चन है। ABC one one two three put करेंगे तो वन टू थ्री पुट करेंगे तो बी सी बोलो बी सी छः, सी ए बोलो तीन और ए बी बोलो दो। एपी है ना नहीं है, जीपी है ना नहीं है, आंसर बोल दो एचपी। नहीं विश्वास तो क्या कर लो, हार्मोनिक मीन से कर लो, चाहे इनको पलट के देख लो, और जो इनको पलटा, इनको क्या कर दिया, पलट दिया, इनका डिफ ये आ गया छः, एक दो और तीन आ गया एपी, हो गया बस। पलट के एपी आ रहा था, यानी कि ये टर्म किस में है, एचपी में है, ठीक है। चलिए भाई आगे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, क्वेश्चन देख लो अच्छे से। टू की four n minus one, two की फोर एन माइनस वन किससे डिवाइड होता है? कभी भी क्वेश्चन आ जाए एन को पुट कर दो, क्या पुट कर दो, कुछ मर्जी पुट कर दो। वन पुट करेंगे छोटे से छोटा, वन पुट कर दिया, दो की चार माइनस एक, बताओ कितना आ गया, सोलह माइनस एक पंद्रह, आंसर आ गया पंद्रह, हो गया बस। जितना आ जाए वही आंसर, जितना आ जाए वही आंसर। चलो सम ऑफ एन टर्म, अच्छा पुट करना पे ये मत करना भाई कुछ ज़्यादा पुट कर दिया, मान लो दो पुट कर दिया, दो की आठ कितना आ गया, दो छप्पन माइनस एक दो सौ पचपन, फिर देख लो किससे भाग जा रहा है, पंद्रह तो किससे भाग जा रहा है, पंद्रह से, मतलब ये है इसका पंद्रह किससे भाग जा रहा है, पंद्रह से वो आंसर आ गया, ठीक है। कभी दो सौ पचपन आए आंसर नन कराओ, ठीक है ना, बात समझना क्या कह रहा हूँ। चलिए जी क्वेश्चन देखो, sum of n term of the series, n term का सम बताना है, सीरीज कौन सी नहीं पता, कौन सी एपी दिख रही ना, ये तो डबल डबल दिख रहा, डबल डबल दिख रहा तो समस्या हो जाएगी, कोई समस्या नहीं है। एन को मान लिया वन, वन मतलब पहली टर्म, पहली टर्म कितनी, दो, एक माना ना एक टर्म का सम मतलब पहली टर्म होता है T one S one same होता है, ठीक है। तो पहली टर्म कितनी है, दो, तो पहली टर्म और टी वन और एस वन सेम है, तो बताओ आंसर भी दो आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए, पहली टर्म का सम दो आना चाहिए। एन की जगह एक पुट कर लो, जहां से दो आ जाए वही आंसर, ये तो माइनस में आएगा, मारो गोली इसको छोड़ो। इसमें वन पुट करा तो इसमें वन पुट करा तो one two three by three, ठीक है, दो आ रहा है, उसको भी देख लो कभी उससे भी दो आ रहा हो, इससे दो नहीं आ रहा, इससे तीन आ रहा है, हो नहीं सकता, ये आंसर आ गया बस। फिर टी वन और एस वन एक ही बात है ना, फर्स्ट टर्म कितनी है दो, तो सम कितना आएगा पहले टर्म का, दो ही आएगा। जिस ऑप्शन से आ जाए वही आंसर, सारे टाइप के क्वेश्चन हो जाएंगे, स्पेशल सीरीज के, एपी के, जीपी के, सारे हो जाएंगे। <coughs> चलिए भाई क्वेश्चन एपी है, एपी है तो बीच वाली टर्म का तो दुगना और पहली टर्म और तीसरी टर्म का सम, ठीक है। कंसेप्ट अगर वीक हो तो कंसेप्ट पढ़ना पहले, ठीक है। कोई ना आता हो तो पूछ लेना, कोई दिक्कत नहीं है, व्हाट्सएप पे या टेलीग्राम पे या कहीं पे भी सर्च कर लियो भाई Maths Player Arun Singla, सब जगह रिप्लाई मिल जाएगी, ठीक है। चलो तो अब ये काम कर लो, इसको तो डबल कर दिया और इन दोनों का क्या कर दिया, सम कर दिया। सम करना है पाँच के प्लस में तीन और ये क्या छः के, के इक्वल टू थ्री, आंसर आ गया, ठीक है। बस वीडियो को शेयर जरूर कर देना भाई और बच्चों को भी फायदा मिल जाए, ठीक है। चलिए के की वैल्यू थ्री आ। नेक्स्ट क्वेश्चन है ratio between the sum of n term, sum का रेशो दे रखा, टर्म का रेशो निकालना है। एक बात गांठ बांध लेना, जब भी ये क्वेश्चन आए एन की जगह रख देना टू एन माइनस वन। सम का रेशो पूछ रखा है, किसका रेशो निकालना हो, टर्म का, ये पुट कर देना। अब दिक्कत रहेगी यानी कि एन दे रखा है क्वेश्चन में तीन, ये दिया पाएगा हमेशा, तीन पुट कर दिया, तीन दूनी छः में से गया पाँच, पाँच पुट कर दो इधर, पंद्रह पाँच बीस और तीस और सात सैंतीस, समझ लो क्वेश्चन को, एन की जगह पुट कर दिया टू एन माइनस वन, ये एन क्वेश्चन में दिया पाएगा, इधर पुट कर लिया, पाँच आ गया, पाँच पुट कर दिया तो आपका ये डायरेक्ट क्या आ गया, आंसर आ गया, ठीक है। बहुत जबरदस्त ट्रिक, बेसिक से पड़ेगा, लेंथी बहुत लेंथी पड़ जाएगा। अगला क्वेश्चन इसे उल्टा है, सम का रेशो दे रखा था, प्रोडक्ट टर्म का निकालना था पहले, अब टर्म का दे रखा है, सम का निकालना है। कोई ना ट्रिक उल्ट क्वेश्चन उल्टा आ गया, कोई दिक्कत नहीं, ट्रिक उल्टी कर दो। एन को n plus one by two रख देंगे, जहाँ भी क्वेश्चन में एन दिखे उसकी जगह n plus one by two रख देंगे। ये एन क्वेश्चन में दिया पाएगा, सात दे रखा है, सात और एक आठ बटे दो चार, चार पुट कर दो फटाफट, तो अट्ठाईस और पाँच तैंतीस और बारह और सात उन्नीस। सम का रेशो दे रखा है, टर्म का पूछ रखा है, क्या पुट करेंगे एन की जगह two n minus one. Term का दे रखा है, सम का पूछ रखा है, n plus one by two. चलो ट्रिक बना रखी है सारी की सारी ये ए टू जेड। पंद्रह सालों की मेहनत है भैया, आज से नहीं पढ़ा रहे, पंद्रह साल हो गए पढ़ाते पढ़ाते, तो मेहनत है, वो मेहनत ही आपके साथ बांट रहा हूँ, ठीक है। चलो एपी है, अर्थमेटिक मीन है ए और बी का, ठीक है। ए और बी का अर्थमेटिक मीन क्या होता है बताओ एक बार। A plus B by two होता है। अरे पता नहीं क्या बकवास कर रहा है, क्या दे रखा है क्या नहीं, ये आना चाहिए। ऑप्शन पुट करके देख लो जिससे आ जाए वही आंसर। मान लो अपन ने जीरो पुट करा, जीरो पुट करा तो ए की पावर वन, बी की पावर वन और ए की पावर जीरो, बी की पावर जीरो, तो आ गया, ये आंसर हो गया, हो गया। और क्या, या फिर एक बात और ध्यान रख लेना, कभी भी ये क्वेश्चन पूछ ले, कभी भी किसी भी पेपर में ये क्वेश्चन पूछ ले भाई, और ये अगर आपको बोल दे अर्थमेटिक मीन है, ज्योमेट्रिक मीन है, हार्मोनिक मीन है, किसका, ए एंड बी का, ए एंड बी का, ए एंड बी का, अर्थमेटिक मीन हार्मोनिक मीन बोल दे, एक बात क्या करना, गांठ बांध लेना। क्या गांठ बांधोगे भाई, आंसर आएगा जीरो, आंसर आएगा माइनस एक बटा दो, आंसर आएगा माइनस एक, ठीक है। अगर अर्थमेटिक मीन दे तो जीरो, ज्योमेट्रिक दे तो minus one by two, harmonic दे तो माइनस का वन। नहीं याद रहे पुट करके देख लो, जो ये पुट करोगे माइनस वन हार्मोनिक मीन का फॉर्मूला बन जाएगा, minus one by two put करोगे ज्योमेट्रिक मीन का फॉर्मूला बन जाएगा, जीरो पुट करके मैंने दिखाई दिया, फॉर्मूला बन गया ये, ठीक है भाई। चलिए बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है, बहुत आसान क्वेश्चन है, सम ऑफ एन टर्म बताना है, ठीक है, सम ऑफ एन टर्म बताना है। देख लो सीरीज कौन सी, पता ही नहीं क्या दे रखा है, एपी नहीं है, जीपी नहीं है, एचपी नहीं है, स्पेशल सीरीज है, कोई चक्कर नहीं है। पहली टर्म बोलो कितनी, ग्यारह, जो पहली टर्म ग्यारह बता दे वही आंसर। यहाँ पे पहली टर्म ग्यारह यानी कि एन कितना, एक, एक पुट करा, तीन की पावर दो, नौ और पाँच चौदह में से तीन गया ग्यारह, कह रहा है ग्यारह, ये वाला नहीं कह रहा, छोड़ दो, ये वाला कह रहा है ना, ये तो कुछ और ही कह रहा है भाई, ये आंसर आ एक ही ऑप्शन से आएगा भाई, पहली टर्म ग्यारह है और क्या है। अरे क्वेश्चन एन टर्म में दे रखा है, सम दे रखा है एन टर्म में, एन को वन मान लो, आंसर आ जाएगा। चल।
अगला क्वेश्चन है sum of first thirteen term of AP is इक्कीस। तेरह टर्मों का सम कितना है? इक्कीस। और इक्कीस टर्मों का सम कितना है? तेरह। चौंतीस टर्म का सम पूछ रखा है, आंसर आएगा कितना? माइनस का चौंतीस। कैसे आ गया? सीधा सीधा ये आंसर ऐसे आ गया भाई। जो भी बच्चे पढ़े हुए हैं मेरे से, सीक्वेंस सीरीज के अंदर ऐसी ट्रिक लिखा रखी है, गिन के दस, ठीक है, ये ट्रिक बता रहा हूँ। ऐसा क्वेश्चन कभी भी आ जाए आंसर होता है माइनस एम माइनस एन, याद रख लेना। एस एम एन है, एस एन एम है, एस एम प्लस एन क्या है भाई ये। अब ट्रिक कर किसी को करनी हो तो कैसे करे, रील बना रहा हूँ, पाँच सौ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पूरे मैथ के अंदर पूछे जाते हैं। कोशिश ये रहेगी जल्दी से जल्दी आपको वो प्रोवाइड करा दूं, उसको देख लो, सीख लो, क्वेश्चन भी करा रखा, एग्जाम्पल भी करवा रखा। आंसर आ गया माइनस का इक्कीस, माइनस का तेरह, माइनस का चौंतीस। चलिए अगला क्वेश्चन, सम बताना है भाई। पहली टर्म पता है, बिल्कुल सही। लास्ट टर्म पता है, पता है। क्या चाहिए और? एन चाहिए। एन चल जाए तो मेरा पारा हो जाए, एन का पता लग जाए। फॉर्मूला लगा दिया N by two first term plus में लास्ट टर्म, ये फॉर्मूला लगा दिया। अब एन कहाँ से लेके आए, एन की बता रहा हूँ trick, last term minus first term divide by difference plus में वन। और जब कोई बोले ना भाई ट्रिक याद नहीं रहेगी तो फर्स्ट टर्म आपको दे रखी, डिफरेंस आपको दे रखा, एनथ टर्म आपको दे रखी, फॉर्मूला लगा के एनथ टर्म का डी निकाल लो। वरना सीधा सीधा उठाओ सैंतालीस माइनस एक सौ एक, डिफरेंस कितना माइनस का दो प्लस का एक, यहाँ से आपके पास आ गया कितना अट्ठाईस, आ अट्ठाईस आ गया, अट्ठाईस डिवाइड बाय टू और ये हो गया एक सौ अड़तालीस, ठीक है, ये बना चौदह, आठ चौका बत्तीस, पीछे दो किसके दो हज़ार बहत्तर के, ठीक है, पीछे वाला देख लिया मैंने आठ चौका बत्तीस, या पूरी मल्टीप्लाई करके देख लो दो हज़ार बहत्तर आंसर। उड़ाने हैं क्वेश्चन पेपर में, ठीक है ना भाई। चलिए फटाफट, नाइन्थ नौ टर्म का नौ गुना पांच टर्म के पांच गुना के बराबर है। चौदहवें चौदहवीं टर्म बताओ क्या आएगी, जीरो आएगी मेरे भाई। कैसे आएगी जीरो? ट्रिक है जो भी बताई पांच, जो आठ दस ट्रिक है ना, वही ट्रिक है। ये क्वेश्चन बहुत बार पेपर के अंदर आया है, ये ट्रिक है, और कभी भी ऐसे क्वेश्चन पूछ ले आंसर जीरो आएगा, ठीक है। Nine T nine five T five नौ और पाँच चौदह, जीरो आंसर। बेसिक से करेंगे तो लेंथ ही पड़ेगा, ट्रिक याद रख लेना, ठीक है। चलिए आगे चलो, दसवीं टर्म बतानी है, सम दे रखा है, तो दसवीं टर्म के लिए क्या चाहिए, ए प्लस नाइन डी चाहिए। अच्छा एस वन कितना, वन पुट कर दिया चौदह, एस वन का मतलब टी वन ही होता है भाई, ठीक है, पहली टर्म चौदह आ गई। अब डिफरेंस और मिल जाए ना, बात ही बन जाए। डिफरेंस एक देखो जादू दिखा रहा हूँ, एन स्क्वायर का कोफिशिएंट जो होता है उसका डबल डिफरेंस होता है, चौदह और नब्बे एक सौ चार आंसर आ।
अभी पीछे तो बात कर रहे थे उसका कोफिशिएंट होता है, भाई वो टर्म थी, टर्म में तो एन का कोफिशिएंट डिफरेंस होता है, सम में एन स्क्वायर के कोफिशिएंट का डबल डिफरेंस होता है, एन स्क्वायर के कोफिशिएंट का डबल डिफरेंस होता है एपी में हमेशा, ध्यान रख लेना बात, ठीक है। चलो बहुत अच्छा क्वेश्चन, ट्रिक बता रहा हूँ, टी एम एन है, टी एन एम है, टी आर बताना होता है, M plus N minus R इसका आंसर होता है। तो ये दे रखा है दो सौ, सौ दे रखा है दो सौ के बराबर, दो सौ दे रखा है सौ के बराबर और पचास पूछ रखा है। सेम फॉर्मूला दो सौ प्लस में सौ माइनस का पचास, आंसर बोलो कितना, ढाई सौ। ठीक है, क्लास में एक बच्चे को ट्रिक पता होगी, ठीक है, जो पढ़ रखे है भाई, नहीं पढ़ रखे कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप लोगों के लिए ही ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में डिजिटल बोर्ड लगाया, सारा सेटअप उठाया है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, सारे का सारा बताऊंगा भाई, ठीक है। चल तो sum of n term of AP, sum of n term of AP दे रखा है, आर एथ टर्म बतानी है। ये बता दो एस वन कितना आया, एक पुट करके सात आया, टी वन कितना आना चाहिए, सात आना चाहिए एक पुट करके, इससे भी सात आ रहा है, इससे भी सात, इससे भी सात, इससे भी सात, गड़बड़ होगी, चार आंसर आगे, कोई बात नहीं। अगली बात देखो, दो पुट कर लिया, दो पुट करा, दो के दो चार, चार तीन बारह, बारह और आठ बीस। अभी बताओ एस टू का मतलब होता है टी वन प्लस में टी टू, टी वन तो सात है, तो बता दो टी टू कितना, टी टू आना चाहिए तेरह। सेकंड टर्म जो बता दे तेरह वही आंसर। इधर दो पुट करा तो ग्यारह आया, नहीं हो सकता, दो पुट करा तो बारह आया, नहीं हो सकता, दो पुट करा तो तेरह आया, बिल्कुल सही। इसमें पुट करके देख लो, ये भी नहीं हो रहा, ये तो ज़्यादा ही बन रहा है कुछ। अपनी जो बात है, अपना जो क्वेश्चन है, एक पुट करके बन जाएगा भाई। एक ना बने, एक से ना बने दो पुट कर लेना, तीन पुट करने की कभी ज़िंदगी में नहीं जरूरत पड़ेगी, एक या दो से पुट करके जो है हो जाए। चलो भाई, which term of A P is zero, कौन सी टर्म जीरो होगी, एन एथ टर्म जीरो होगी। मैथ में बहुत बड़ी चीज़ है, जो ना पता हो मान लो, पुट कर लो, nth term zero, A N minus one, D कितना, D D D D D कितना, माइनस का फोर, ठीक है। तो ये हो गया सिक्सटी फोर माइनस का फोर एन प्लस का four equal to zero, sixty eight equal to four N, N equal to सत्रह, सेवनटीन आंसर आ गया, ठीक है। पहले फॉर्मूले पढ़ लेना सीक्वेंस सीरीज के, फिर वीडियो देख लेना, कोई दिक्कत नहीं है। या पहले वीडियो देख लो, फिर फॉर्मूले पढ़ लो, फिर फिर देख लो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। चालीस क्वेश्चन है, सैंतीस हो चुके हैं, टाइम कितना हुआ है अभी, चालीस मिनट हुए, एक मिनट में क्वेश्चन उठ रहा है, और क्या चाहिए भाई।
जिसमें समझा भी रहा हूँ। पेपर में तो दस मिनट में ख़त्म सारे के सारे, पच्चीस के पच्चीस क्वेश्चन पेपर में जो आएंगे। How many three digit number are there which are divisible by nineteen. तीन डिजिट का नंबर होना चाहिए। पहला नंबर बता दो तीन डिजिट का सौ, आखिरी बता दो कितना नौ सौ निन्यानवे। बहुत लेंथी क्वेश्चन है, बेसिक से करोगे, सीधा ट्रिक से उड़ाएंगे। पहली टर्म को उन्नीस से डिवाइड कर दो, बता दो कितना आ गया, कितने पे डिवाइड जाएगा, पाँच पे जाएगा। कितना बचा, मारो गोली, कुछ नहीं करना, कितना बचेगा छोड़ दो उसको जितना बचेगा। बस ये देख लो कितने पे डिवाइड जाएगा, उन्नीस पाँच पचानवे उनचास, उन्नीस दूनी अड़तीस, कितना बचेगा कुछ नहीं करना, मारो गोली कितना बचेगा, कुछ नहीं करना। बस ये देखना पहली टर्म जो है वो कितने से डिवाइड जा रही है, लास्ट वाली जो है वो कितने से डिवाइड जा रही है। अरे ये जो आंसर आ गया ना, आंसर आ गया, इनको कर दो आपस में माइनस सैंतालीस आ गया आंसर आ गया। जितने मर्जी क्वेश्चन कर लेना सारे के सारे हो जाएंगे ऐसे। बेसिक से करोगे लेंथ ही पड़ेगा। पहली टर्म देखोगे एक सौ पाँच और ये एक सौ चौदह आएगी, अगली टर्म एक सौ तैंतीस आएगी, लास्ट टर्म ऐसे देखोगे नौ सौ अट्ठासी आएगी, फिर एपी बनेगी, फर्स्ट टर्म एंड टर्म ज़्यादा हो जाएगा भाई। पहले टर्म को डिवाइड कर लो, आखिरी टर्म को डिवाइड कर लो, जो आ गया उनको कर दो माइनस, आंसर आ गया। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर उनतालीसवां, how many term sum एक सौ आठ आना चाहिए, सम दे रखा है, एन दे नहीं रखा, ठीक है, टू ए छः हो गया, एन माइनस वन और डी कितना तीन, ठीक है, डिफरेंस कितना तीन, सम एक सौ आठ, एन दो की मल्टीप्लाई दो सौ सोलह, N six, three N minus three, three N plus three, तीन कॉमन ले लो और इधर ला के डिवाइड कर दो, तीन इधर कॉमन ला के डिवाइड कर दिया तो बहत्तर आ गया और एन एन प्लस वन आ गया। अब बताओ इन दोनों में कितने का फर्क है, एक का, एक के फर्क में इसके फैक्टर बता दो कितने, आठ और नौ, छोटा कौन सा ये वाला, छोटा कौन सा ये वाला, एन किसके बराबर आठ। या तो कर लो ऐसे, नहीं मल्टीप्लाई करो भाई, क्वाड्रिक इक्वेशन बनाओ, दो फैक्टर बनेंगे, एक प्लस का आएगा एक माइनस का आएगा, माइनस वाला आंसर हो नहीं सकता, प्लस वाला आंसर आ जाएगा। ये ऐसे कर लो, कैसे करा, दो फैक्टर है लगातार एक के डिफरेंस में, बड़े वाला बड़े के, छोटे वाला छोटे के बराबर, आंसर आ जाएगा। चलो भाई लास्ट क्वेश्चन इस चैप्टर का और आज का, ठीक है, इस वीडियो का। चलो भाई देख लो, ये भी ट्रिक है, एम वही तो अभी करी थी थोड़ी देर पहले, एम जो टर्म है, M time of M term और एन टाइम का N term, M plus N term बताने, जीरो आ गया बस। क्या दे रखा है, M T M N T N T M plus N बताना है, क्या आ जाएगा जीरो। अभी ट्रिक भी लिखाई थी, देखो या तो याद रख लो, या बेसिक से कर लो ना, बेसिक से होएगी ना याद रहेगी, देखो दोनों बात नहीं होएगी, कह रहा हूँ कर लो लेकिन मुश्किल है। तो एक काम और दिखाता हूँ, देखो बढ़िया सा मजा आ जाएगा। एम और एन को जो करे मन वो कर लो पुट, जो करे मन जो मन करे वो पुट कर लो। मान लीजिए दो और एक पुट कर लो, कर लिया दो और एक पुट। अब बताओ two T two one T one, बताना क्या है, टू प्लस में वन टी थ्री बताओ। अब बता दो टू टी टू का फॉर्मूला बोल लो ए प्लस डी, और ये कितना आ गया ए, ये होता है two A plus two D, उधर क्या है ए, इधर आके कर दो माइनस, बचा कितना ए प्लस टू डी, और ए प्लस टू डी उधर क्या बचा जीरो, और क्वेश्चन में क्या पूछा था ए प्लस टू डी तो बताना था, टी थ्री का मतलब A plus two D zero हो गया बस आंसर, ठीक है जीरो आंसर। ये चालीस क्वेश्चन करा दिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा दिए, इससे बार कुछ नहीं आना, इनमें से आएगा इनके जैसा आएगा, ये कर लो बढ़िया तरीके से, एक बार दो बार जितने बार कर लो, ठीक है, और ये बढ़िया तरीके से कर, ठीक है। चलो इसी तरीके से आप क्वेश्चन करेंगे, अगली वीडियो बनाता हूँ बाइनोमियल थ्योरम के ऊपर, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारे के सारे करा दूंगा। सोलह को पेपर है, पंद्रह तक सारा कुछ खत्म करा दूंगा, ये कर लेना बढ़िया तरीके से कर लेना, सारे के सारे बच्चे पास हो जाए, ठीक है। चलिए भाई धन्यवाद, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास के।